गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं विकास shiksha ocean तथा ancient history की इस Mega Series की क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरे साथियों, रोज सुबह आठ बजे हम प्राचीन भारत के इतिहास को वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के माध्यम से पढ़ते हैं और हमारे आठ बज चुके हैं, हमारे क्लास शुरू हो चुकी है। मेरे साथियों, प्राचीन भारत के इतिहास को हम वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के माध्यम से पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं और इसी के तहत चार क्लासेस आपकी अपलोड की जा चुकी हैं और चार क्लासेस क्लासेस के माध्यम से हमने 80 क्वेश्चनों को जान लिया है। और आज की जो क्लास है यह पांचवी क्लास है और इस पांचवी क्लास में हम 20 और क्वेश्चनों के बारे में जानने वाले हैं। तो जो मेरे नए साथी हैं जिन्होंने अभी तक shiksha ocean को सब्सक्राइब नहीं किया है, shiksha ocean को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे साथियों, आप बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा जो कि सब्सक्राइब बटन के बगल में ही है। बेल आइकन के प्रेस करने की वजह से आप हमारे क्लासेस के नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पर प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए आपको बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। मेरे साथियों, रात को आठ बजे कल से हमने Medieval history की क्लासेस भी शुरू की हैं, तो साथियों आप Medieval history की क्लासेस भी जरूर लीजिएगा। इसके अलावा मेरे मित्रों, सुबह दस बजे हम, माफ कीजिएगा, ग्यारह बजे हम पढ़ते हैं Current Affairs. सुबह ग्यारह बजे हमारा Current Affairs की क्लासेस रहती हैं, लाइव रहती हैं, आप ज़रूर हमारी Live Classes में उपस्थित रहिए। इसके अलावा रात को दस बजे हमारी मिडे Morden history की Live Class रहती है, तो आप Morden history के Live Class में भी आप लाइव लीजिएगा। तो चलिए साथियों, अब क्लास की शुरुआत करते हैं। क्लास की शुरुआत से पहले मेरे साथियों, हमारे Facebook page, Instagram page, Telegram channel और ब्लॉग, इन सब की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से प्राप्त हो जाएगी। तो मेरे साथियों, इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में फेसबुक पेज के लिंक पर जाके shiksha ocean के फेसबुक पेज को आप लाइक कीजिए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो कीजिए और हमारे ब्लॉग पर जरूर विजिट कीजिएगा, जहां पर आप लोगों को बहुत सारे पीडीएफ अवेलेबल करवाए जाते हैं। तो चलिए मेरे साथियों, अब पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन से पहले मेरे साथियों, आप सभी लोग जल्द से जल्द इस क्लास को लाइक कर दीजिए और क्लास को शेयर कर दीजिए। लाइक और शेयर में किसी प्रकार से कोई कंजूसी आपकी ओर से नहीं होनी चाहिए। चले जी, आज के सेशन का पहला क्वेश्चन और इस पूरी Mega Series का यह क्वेश्चन है इक्यावनवा। प्रश्न क्रमांक इक्यासी हमसे कह रहा है कि नाभि वर्ष किस देश का ऐतिहासिक नाम है? नाभि वर्ष किस देश का ऐतिहासिक नाम है? ऑप्शन ए है मेरे साथियों भारत, ऑप्शन बी है म्यांमार, ऑप्शन सी है चीन और ऑप्शन डी है मिस्र। मेरे साथियों, आप सभी लोग प्रश्न क्रमांक इक्यासी का उत्तर लगाने का प्रयास कीजिए। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या है।
तो नाभि वर्ष, मेरे साथियों मैं आपको बता दूं कि भारत में प्रथम जो जैन तीर्थंकर हुए हैं जिनका नाम है ऋषभदेव, ठीक है, जो पहले जो जैन तीर्थंकर थे ऋषभदेव, उन ऋषभदेव के पिता का नाम नाभि था। उनके पिता का नाम क्या था साथियों? नाभि था। और उनके पिता के नाम पर ही इस पूरे भारत का नाम भी नाभि वर्ष के नाम से जाना गया। तो यानी नाभि वर्ष नाम आपके भारत देश का है। तो साथियों याद रखिएगा कि नाभि वर्ष जो है यह भारत का एक नाम है। जिस प्रकार से आर्यव्रत भारत का नाम है, हिंदुस्तान, भरत, भारत, इंडिया, ठीक है, जम्बूद्वीप, ये सभी आपके भारत के नाम है। इसी प्रकार से नाभि वर्ष भी आपके भारत का नाम है। तो प्रश्न क्रमांक इक्यासी का राइट आंसर मेरे साथियों होगा आपका ए वाला, यानी भारत। चले मित्रों अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न क्रमांक बयासी, और आज की क्लास का यह दूसरा प्रश्न है। प्रश्न क्रमांक बयासी क्या कहता है, जरा हम जरा बात करते हैं। प्रश्न क्रमांक बयासी कह रहा है कि साथियों निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। हमारे सामने मित्रों दो कथन हैं, इन दोनों कथनों के बारे में हमें ध्यान देना है। तो चले जी जरा हम पहले दोनों कथनों के बारे में विचार कर लेते हैं, फिर उसके पश्चात देखते हैं कि कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन, अंडाल एक महिला संत थी। अंडाल एक महिला संत थी जिसकी रचनाएं व्यापक रूप से गाई जाती हैं। यानी अंडाल नाम की एक महिला संत थी और जिन इन महिला संत ने बहुत सारी जो रचनाएं लिखी हैं उन रचनाओं को सामान्य तौर पर गाया जाता है। यह पहला कथन है। दूसरा कथन, कराईकल अम्मायार शिव के भक्त थे। कराईकल अम्मायार शिव के भक्त थे जिन्होंने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अत्यधिक भक्ति के मार्गों को अपनाया था। यानी एक शिव भक्त थे जिनका नाम है कराईकल अम्मायार, ठीक है, इन्होंने भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए अत्यधिक भक्ति यानी ज्यादा भक्ति करने का मार्ग अपनाया था। ठीक है, तो मेरे साथियों अब प्रश्न हमसे ये है कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है। <clears throat> ठीक है, तो केवल एक, केवल दो, सी वाला ऑप्शन कहता है एक और दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो मेरे साथियों आपको क्या लगता है कि कौन सा कथन सही हो सकता है? क्या कथन आपका पहला कथन सही है या कथन दूसरा सही है, या फिर आपको ऐसा लगता है कि नहीं सर दोनों कथन सही हैं, या फिर इनमें से कोई कथन सही नहीं है? आपको क्या लगता है उस अनुसार से आप उत्तर लगाइएगा, जल्दी लगाइएगा साथियों, समय हमारे पास नहीं है। तुरंत आप सभी लोग प्रश्न क्रमांक बयासी का राइट आंसर या फिर जो आपको सही लगता है वो कमेंट बॉक्स में बताइए।
जल्द से जल्द बताइए साथियों। तो अगर हम दोनों कथनों की बात करें तो पहला जो कथन है, यह कथन अंडाल एक महिला संत के बारे में बोलता है जिसकी रचना को गाया जाता है। तो मेरे साथियों पहला कथन बिल्कुल सही है कि हमारे भारत में, प्राचीन भारत में एक अंडाल नाम की एक संत हुई है, ठीक है, महिला संत। महिला संत की बहुत सारी व्यापक रचनाएं थी जिनको व्यापक रूप से आपके गाया जाता है। तो पहला कथन बिल्कुल सही है। रही बात दूसरे कथन की, ठीक है, कराईकल अम्मैयार शिव भक्त थे, यह कथन भी बिल्कुल सही है। और यह ऐसे शिव भक्त थे जिन्होंने भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए आपके जो कठोर भक्ति का जो मार्ग होता है या अत्यधिक भक्ति का जो मार्ग होता है उस मार्ग को अपनाया था, यानी दूसरा कथन भी बिल्कुल सही है। तो इस अनुसार से प्रश्न क्रमांक 82 का राइट आंसर सी वाला होगा, यानी एक और दो इसका बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, तो प्रश्न क्रमांक 82 का राइट आंसर सी है, यानी एक और दो कथन दोनों बिल्कुल सही है मेरे साथियों। चले जी मित्रों, अब अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न क्रमांक 83, और आज के सेशन का यह है प्रश्न क्रमांक तीसरा। बहुत अच्छा प्रश्न है। <clears throat> प्रश्न क्रमांक 83 हमसे क्या कहता है साथियों, जरा हम उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो प्रश्न क्रमांक 83 हमसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राजा ने धर्म महामात नियुक्त किए थे? <clears throat> किस भारतीय राजा ने धर्म महामात नियुक्त किए थे? <clears throat> मेरे साथियों ऑप्शन है अशोक, ऑप्शन बी है समुद्रगुप्त, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त प्रथम और ऑप्शन डी है चंद्रगुप्त मौर्य। किस भारतीय राजा ने धर्म महामात नियुक्त किए थे? तो आप तुरंत कमेंट करके बताइएगा कि वह आपके राजा कौन है। इतने में मैं आप लोगों को बताता हूं कि धर्म महामात क्या होता है। ठीक है मेरे साथियों, तो आप देखिएगा धर्म महामात को। तो धर्म महामात का मतलब क्या होता है साथियों? धर्म महामात का मतलब होता है कि एक ऐसा पद जो आपके, या एक ऐसा व्यक्ति जो आपके धर्म का प्रचार करता हो। ठीक है, धर्म महामात एक पद बनाया और उस पद पर बैठने वाला जो व्यक्ति होता है वह धर्म का प्रचार करता था। ठीक है, और ये धर्म जो महामात है यह बौद्ध धर्म का एक पद था, यानी इस पर बौद्ध धर्म का एक व्यक्ति बैठता था जो बौद्ध धर्म का प्रचार करता था। ठीक है मेरे साथियों, तो इसी धर्म महामात का निर्माण या इसकी नियुक्ति किसने की थी? तो मेरे साथियों याद रखिएगा, अशोक के द्वारा बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए धर्म महामातों की नियुक्ति करने का वर्णन हमें अशोक के शिलालेखों से प्राप्त होता है। तो प्रश्न क्रमांक 83 का राइट आंसर ए वाला होगा, ठीक है, अशोक। ठीक है मेरे साथियों, चले जी मेरे मित्रों, अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक 84, बहुत अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों। प्रश्न क्रमांक 84 जैन धर्म से संबंधित प्रश्न है, टू द पॉइंट क्वेश्चन है। जरा बात करते हैं क्या क्वेश्चन है। जैन धर्म के 22वें तीर्थकर कौन थे? जैन धर्म के 22वें तीर्थकर कौन थे? Option A Rishabhdev, option B Arishtanemi, option C Parshvanath और ऑप्शन डी महावीर। ठीक है, महावीर स्वामी। तो मेरे साथियों जल्द से जल्द इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग दीजिए। मैं आप लोगों से इस प्रश्न की उम्मीद करता हूं, तो तुरंत बताइएगा कि जैन धर्म के 22वें तीर्थकर कौन हैं? क्या वे ऋषभदेव हैं, क्या वे अरिष्टनेमी हैं, या वे पार्श्वनाथ हैं, या वे आपके महावीर हैं? कौन हैं? तो मेरे साथियों अगर हम इन चार तीर्थकरों के बारे में बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं हम ऋषभदेव की। तो मेरे साथियों ऋषभदेव जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे। कौन थे? प्रथम तीर्थकर थे और इन्होंने ही जैन धर्म की स्थापना की थी। तो ऋषभदेव तो प्रथम तीर्थकर हो गए, यानी 22वें तीर्थकर तो ये हो नहीं सकते। पार्श्वनाथ जी की अगर अपन बात करें तो भगवान पार्श्वनाथ जो थे, भगवान पार्श्वनाथ आपके 23वें तीर्थकर थे। कौन से तीर्थकर थे साथियों? 23वें तीर्थकर आपके भगवान पार्श्वनाथ थे। तो 22वें ये हो नहीं सकते। महावीर स्वामी की अगर हम बात करें तो मेरे साथियों महावीर जो स्वामी थे यह आपके 24वें तीर्थकर थे और जैन धर्म के आखिरी तीर्थकर महावीर स्वामी थे। तो अब बचे सिर्फ अरिष्टनेमी। तो साथियों याद रखिएगा ये अरिष्टनेमी जो हैं यही आपके 22वें तीर्थकर हैं। अरिष्टनेमी ही आपके 22वें तीर्थकर हैं, यानी प्रश्न क्रमांक 84 का राइट आंसर बी वाला है। कौन सा है मेरे साथियों? बी वाला। और एक और फैक्ट मैं आप लोगों को इससे संबंधित बताऊं तो जो अरिष्टनेमी जो 22वें तीर्थकर हैं, इनका वर्णन आपके ऋग्वेद में भी है। ठीक है, यानी जो वेद हैं हमारे चार वेद, उन चार वेद में से एक वेद है ऋग्वेद। इस ऋग्वेद में आपके ऋषभदेव और अरिष्टनेमी जो तीर्थकर हुए, इन तीर्थकरों के नाम का वर्णन भी आपके ऋग्वेद में प्राप्त होता है। तो याद रखिएगा मेरे साथियों कि 22वें तीर्थकर आपके अरिष्टनेमी थे। तो प्रश्न क्रमांक 84 का राइट आंसर होगा मेरे साथियों बी वाला। चले जाए अब अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। अगला प्रश्न भी बेहतरीन प्रश्न है। प्राचीन भारत के इतिहास में बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हम इस Mega Series के तहत लेके आए हैं और ये ऐसे प्रश्न हैं साथियों जो आपके परीक्षा में सामान्य पूछे जाते हैं। और मेरा पूरा विश्वास है अगर आप नियमित रूप से मेरी क्लासेस लेते हैं, पूरी क्लासेस आप अटेंड करते हैं, तो आपका क्वेश्चन गलत होने के चांस न के बराबर रह जाते हैं। तो साथियों इसी वजह से आप हमारी पूरी क्लासेस लिया कीजिएगा।
प्रश्न क्रमांक 85 की हम बात करते हैं। प्रश्न क्रमांक 85 क्या कहता है? मातृनामा किस वंश के शासकों द्वारा शुरू किया गया था? मातृनामा, मातृनामा का मतलब क्या होता है उसके बारे में मैं बताऊंगा, किंतु पहले हम ऑप्शनों को देख लेते हैं, ठीक है। इतने में जब मैं मातृनामा को डिस्कस करवाऊं, इतने में साथियों आप बताइएगा कि इसका आंसर क्या हो सकता है। तो प्रश्न हमसे पूछा है कि मातृनामा किस वंश के शासकों द्वारा शुरू किया गया था? Option A Maurya, option B Gupta, option C Satavahana और ऑप्शन डी कण्व। किस वंश के द्वारा मातृनामा की शुरुआत की गई थी? आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए। इतने में मैं आपको बता देता हूं कि यह मातृनामा होता क्या है, किसे कहते हैं मातृनामा। तो मेरे साथियों, मातृनामा, मातृनामा का मतलब ये होता है कि अपने नाम के आगे, अपने नाम के आगे माता का नाम लिखना। मातृनामा का मतलब क्या होता है? अपने आगे माता का नाम लिखना, यानी ऐसे शासक, ठीक है, जो आपके अपने नाम के आगे अपनी माता का नाम लिखने की प्रथा को शुरू किया है, तो वह कौन सा वंश है? शायद अब आप लोगों को इस प्रश्न का उत्तर समझ में आ गया होगा, ठीक है, क्योंकि इस Mega Series के तहत मैं इस प्रश्न का उत्तर पहले ही बता चुका हूं मेरे साथियों। तो मातृनामा किस वंश के शासकों द्वारा शुरू किया गया है? तो मौर्य, गुप्त, सातवाहन, कण्व। तो मेरे साथियों आप लोग अच्छी तरीके से याद रखिएगा कि मातृनामा आपके सातवाहन वंश के द्वारा शुरू किया गया था। किसके द्वारा शुरू किया गया मेरे साथियों? सातवाहन वंश के द्वारा शुरू किया गया था, जिसमें मैं आप लोगों को एक उदाहरण के तहत बताऊं तो आपको पता होगा गौतमी पुत्र सातकर्णी, यानी सातवाहन वंश का एक राजा हुआ जिनका नाम है गौतमी पुत्र सातकर्णी, ठीक है। तो सातकर्णी राजा हुए तो उन्होंने अपने नाम के आगे माता का नाम लगाया गौतमी, ठीक है। तो मातृनामा का सबसे अच्छा उदाहरण गौतमी पुत्र सातकर्णी का है। तो प्रश्न क्रमांक 85 का राइट आंसर सी वाला है, सातवाहन। चलिए साथियों अब अगले प्रश्न की ओर चलेंगे, प्रश्न क्रमांक 86। प्रश्न क्रमांक 86 क्या कहता है, जरा हम उसके बारे में चर्चा करते हैं। प्रश्न क्रमांक 86 कहता है कि मनु ने किस अपराध के लिए, राजा मनु, ठीक है, आप लोगों ने नाम सुना होगा राजा मनु का, ठीक है, मनु ने किस अपराध के लिए ब्राह्मण को अन्य वर्ण की तुलना में अधिक दंड देने को कहा है? ठीक है, मनु ने किस अपराध के लिए ब्राह्मण को अन्य वर्ण की तुलना में अधिक दंड देने के लिए कहा है? मेरे साथियों, आपको मैं बता दूं कि चार वर्ण होते हैं और इन वर्ण का उल्लेख हमारे वेदों में किया गया है। ठीक है, क्लास सिस्टम। अब ये जो क्लास सिस्टम है यह कास्ट सिस्टम से अलग है, यानी जाति व्यवस्था से अलग है। यह वर्ण व्यवस्था है। वर्ण व्यवस्था हमेशा कार्य के आधार पर तय की जाती है। तो चार वर्ण होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो राजा मनु जो है ये कह रहे हैं कि ब्राह्मण जो वर्ण है वह कोई ऐसा अपराध कर देते हैं तो उस अपराध के लिए उनको अन्य वर्ण के मुकाबले ज्यादा सजा देनी चाहिए। तो वह अपराध कौन सा है? तो ऑप्शन है चोरी, ऑप्शन बी हत्या, ऑप्शन सी गाली गलौज, ऑप्शन डी राजद्रोह। क्या इसका आंसर हो सकता है? तो मेरे साथियों, आप याद रखिएगा कि अगर ब्राह्मण चोरी करता है, ठीक है, ब्राह्मण चोरी करता है तो मनु ने कहा है कि उस ब्राह्मण को आप अन्य वर्ण के मुकाबले ज्यादा दंड दीजिए। तो प्रश्न क्रमांक 86 का राइट आंसर ए वाला है, चोरी। ठीक है मेरे साथियों, चले जी मेरे मित्रों, अब अगले प्रश्न की ओर हम चलते हैं। प्रश्न क्रमांक 87 बहुत अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों। प्रश्न क्रमांक 87 क्या कहता है कि राजा ब्राह्मणों को छोड़कर सबका स्वामी है। राजा ब्राह्मणों को छोड़कर सबका स्वामी है, यह विचार किसने दिया था? ठीक है, एक विचार है, टू द पॉइंट क्वेश्चन है मेरे साथियों। प्रश्न क्या है कि राजा ब्राह्मणों को छोड़कर सबका स्वामी है, यह विचार किसने दिया? तो option A Manu, option B Gautam, option C Yajnavalkya ji या ऑप्शन डी वेदव्यास। तो मेरे साथियों, ये जो कथन है पूरा कि राजा ब्राह्मणों को छोड़कर सबका स्वामी है, यह आपके मनु के द्वारा नहीं कहा गया है, यह कहा गया है आपके गौतम बुद्ध के द्वारा, सॉरी गौतम ऋषि के द्वारा। ठीक है, गौतम बुद्ध नहीं है ये, गौतम ऋषि हैं। ठीक है, गौतम ऋषि ने यह कहा था कि राजा ब्राह्मणों को छोड़कर सबका स्वामी है। और गौतम ऋषि ने एक पुस्तक लिखी थी, एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम है धर्मसूत्र। याद रखिएगा धर्मसूत्र। और इस धर्मसूत्र में उन्होंने बताया था कि राजा ब्राह्मणों को छोड़कर सबका स्वामी है। तो प्रश्न क्रमांक 87 का राइट आंसर होगा मेरे साथियों बी वाला, गौतम ऋषि।
चले चले अब अगले प्रश्न की चर्चा करते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक 88। प्रश्न क्रमांक 88 की बात करें तो किस चोल राजा ने मालदीव को जीता था? तो मेरे साथियों मैं आप लोगों को बता दूं कि चोल जो थे उनकी अपने स्वयं की नेवी थी, नौसेना थी, और चोलों की जो नौसेना है यह नौसेना उस जमाने में सबसे शक्तिशाली नौसेना मानी जाती थी। ठीक है, तो चोल राजा ने मालदीव को जीता। आपको पता है कि मालदीव आपके एक आइलैंड के रूप में है, एक द्वीप के रूप में है, यानी उसको जीतने के लिए हमें नेवी की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, तो इसका तात्पर्य यह है कि चोल वंश के पास नेवी हुआ करती थी। तो अब मालदीव को किसने जीता, हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन ए है राजराज, ऑप्शन बी है Rajendra Chola first, option C है राजेंद्र चोल सेकंड और ऑप्शन डी है राजराज सेकंड। किसने आपके चोल राज्य को जीता था? तो मेरे साथियों मैं आपको बता दूं कि चोल राजा ने मालदीव को जीतने का श्रेय जाता है राजराज को। ठीक है, राजराज ने अपनी नौसेना की शक्ति को प्रदर्शित करने के लिए श्रीलंका, मालदीव के ऊपर आक्रमण किए नौसेना के माध्यम से और श्रीलंका तथा मालदीव को उन्होंने जीत लिया। ठीक है, साथ ही में इस नौसेना की मदद से ही समुद्र के रास्ते से होते हुए उड़ीसा के कलिंग को भी राजराज ने जीत लिया था, यानी चोल वंशों ने जीता था। और चोल वंश जो है साथियों, यह दक्षिण भारत का एक अति महत्वपूर्ण एक वंश है। ठीक है, तो याद रखिएगा राजराज ने नौसेना की शक्ति को प्रदर्शित करने के लिए आपके मालदीव को जीता था। तो प्रश्न क्रमांक 88 का राइट आंसर ए वाला होगा। मेरे साथियों अब अगले प्रश्न की चर्चा हम करेंगे। अगले प्रश्न की चर्चा करने से पहले अभी तक भी जिन साथियों ने इस क्लास को लाइक नहीं किया है तो मेरे साथियों क्लास को लाइक जरूर कर दीजिए और क्लास को सब्सक्राइब कर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। याद रहे साथियों, आज 11 बजे हम ऑनलाइन रहेंगे और न्यूज़पेपर को डिस्कस करेंगे। हमारा सुबह 11 बजे का समय हम न्यूज़पेपर को डिस्कस करते हैं, इसलिए आप सभी लोग ऑनलाइन रहिएगा और समय पर सभी लोग ऑनलाइन रहें। ठीक है मेरे साथियों, चलिए जी अब अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न क्रमांक 89। जरा बात करते हैं प्रश्न क्रमांक 89 क्या कहता है। प्रश्न क्रमांक 89 कहता है, कि कल्पद्रुम की रचना किसने की? कल्पद्रुम की रचना किसने की? तो ऑप्शन ए है कालिदास, ऑप्शन बी है लक्ष्मीधर, ऑप्शन सी है सर्वेश और ऑप्शन डी है सदल मिश्र। मेरे साथियों टू द पॉइंट क्वेश्चन है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि कल्पद्रुम जो है इसकी रचना आपके कालिदास के द्वारा नहीं की गई है, क्योंकि परीक्षा में ऐसे प्रश्न आते हैं तो बच्चे कालिदास का चुनाव कर लेते हैं, किंतु कालिदास इसके राइट आंसर नहीं है। कल्पद्रुम की रचना आपके कालिदास के द्वारा नहीं की गई है, कल्पद्रुम की रचना आपके लक्ष्मीधर के द्वारा की गई है। तो याद रखिएगा प्रश्न क्रमांक 89 का राइट आंसर बी वाला होगा, यानी लक्ष्मीधर। लक्ष्मीधर एक मंत्री हुआ करते थे साथियों, जो कि गढ़वाल वंश के एक मंत्री थे। और गढ़वाल जो वंश है यह कन्नौज का एक राजपूत क्षत्रिय वंश हुआ करता था। गढ़वाल वंश कन्नौज का एक राजपूत क्षत्रिय वंश हुआ करता था। और इस गढ़वाल वंश के सबसे महान राजा में एक राजा थे गोविंद चंद। नाम क्या था उनका साथियों? गोविंद चंद आपके एक महान राजा थे। और इसी गढ़वाल वंश के एक मंत्री हुए हैं लक्ष्मीधर, और उन्हीं लक्ष्मीधर मंत्री ने कल्पद्रुम नामक पुस्तक की रचना की थी। चले साथियों, अब अगले प्रश्न पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक 90, बहुत अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों, बेहतरीन प्रश्न है। जरा हम देख लेते हैं यह प्रश्न क्या है। प्रश्न क्रमांक 90 हमसे कहता है कि अशोक के ब्राह्मी अभिलेख यानी शिलालेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? अशोक के ब्राह्मी शिलालेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? क्योंकि अशोक के जो शिलालेख थे वह ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे। तो ऑप्शन ए है जेम्स प्रिंसेप, ऑप्शन बी है मैक्स मुलर, ऑप्शन सी है कोनिगहम और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो किसने सर्वप्रथम आपके अशोक के ब्राह्मी शिलालेख को पढ़ा था? तो मेरे साथियों, आप लोग हमेशा इस प्रश्न का उत्तर याद रखिएगा। इस प्रश्न का उत्तर है जेम्स प्रिंसेप। ठीक है, जेम्स प्रिंसेप एक इंग्लिश विद्वान थे, एक अंग्रेजी यानी ब्रिटिशर्स एक विद्वान थे। ठीक है, और इस जेम्स प्रिंसेप ने सर्वप्रथम अशोक के शिलालेखों को पढ़ने का प्रयास किया और इन्होंने ब्राह्मी लिपि में इन शिलालेखों को पढ़ा। फिर तत्पश्चात अशोक से संबंधित इतिहास को लिखा जाने लगा। तो प्रश्न क्रमांक 90 का राइट आंसर हो जाएगा मेरे साथियों ए वाला। ठीक है मित्रों, चले जी अब अगले प्रश्न की चर्चा हम करते हैं। <clears throat> प्रश्न क्रमांक 90।
91। अब प्रश्न क्रमांक 91 की चर्चा करेंगे, ठीक है। इससे पहले जिन साथियों ने अभी भी इस क्लास को लाइक नहीं किया है तो मेरे साथियों क्लास को लाइक जरूर कर दीजिए और क्लास को शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक 91 की हम <clears throat> चर्चा करते हैं। प्रश्न क्रमांक 91 क्या कहता है, देखिएगा। चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? तो ऑप्शन ए है गंगा घाटी, ऑप्शन बी है जमुना घाटी, ऑप्शन सी है बेलन घाटी और ऑप्शन डी है हिमालय की घाटी। कहां से आपके चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? तो मेरे साथियों टू द पॉइंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखिएगा कि चावल की खेती के प्रथम साक्ष्य जो हैं ये आपके गंगा घाटी से प्राप्त हुए हैं, यानी यहां पर सर्वप्रथम चावल की खेती हुआ करती थी, यह प्रमाण हमें यहां से प्राप्त हुए हैं। तो याद रखिएगा प्रश्न क्रमांक 91 का राइट आंसर गंगा घाटी है, ठीक है साथियों। चले जी मित्रों, अब अगले प्रश्न की चर्चा भी कर लेते हैं। प्रश्न क्रमांक 92 बहुत अच्छा प्रश्न है साथियों। प्रश्न क्रमांक 92, प्रश्न क्रमांक 92 की बात करें तो सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुई हैं? सिंधु घाटी के आ, किस स्थल से अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुई हैं? ठीक है, ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, ऑप्शन बी है लोथल, ऑप्शन सी है कालीबंगन और ऑप्शन डी है लोथल। ठीक है, लोथल वापस रिपीट है। ठीक है, तो किस स्थान से अग्निवेदिकाएं प्राप्त हुई हैं? तो मेरे साथियों आप लोग अच्छी तरीके से याद रखिएगा कि अग्निवेदिकाएं सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगन से प्राप्त हुई हैं और इसी कालीबंगन जो आपके एक स्थल हैं, इसी स्थल से ऊंटों की हड्डियां भी हमें प्राप्त हुई हैं। साथ में जूते हुए खेत, ठीक है, जूते हुए खेत भी हमें प्राप्त हुए हैं और इसके साथ अग्नि, अग्नि वेदिकाएं भी हमें यहां से प्राप्त की गई हैं कालीबंगन से। ठीक है साथियों, तो प्रश्न क्रमांक 92 का राइट आंसर सी वाला है। चले अब अगले प्रश्न पर हम चलेंगे मेरे साथियों। बहुत अच्छा प्रश्न है, बेहतरीन प्रश्न है और ऐसे प्रश्न आपकी परीक्षा में बनते हैं और बहुत सी बार परीक्षा में पूछा भी गया है। प्रश्न क्या है 93 कि पाली ग्रंथों में, पाली ग्रंथों में निगंठना निपुत किसे कहा गया है? ठीक है, पाली, पाली एक भाषा हुआ करती है साथियों, ठीक है, तो पाली भाषा के जो ग्रंथ हैं उनमें निगंठना निपुत किसे कहा गया है? तो option A Ashoka, option B Gautam Buddha, option C Chandragupta Maurya और ऑप्शन डी महावीर स्वामी। तो किसे मेरे साथियों पाली ग्रंथों में निगंठना निपुत के नाम से जाना गया है? तो अच्छी तरीके से याद रखिएगा मेरे साथियों कि पाली जो ग्रंथ है उनमें निगंठना निपुत कहा गया है आपके महावीर स्वामी को। किसको कहा गया है? महावीर स्वामी। और भगवान महावीर स्वामी को आप जानते हैं साथियों, भगवान महावीर स्वामी आपके जैन धर्म के 24वें तीर्थकर हुए हैं। ठीक है, तो इन 24वें तीर्थकर यानी भगवान महावीर स्वामी को निगंठना निपुत के नाम से जाना गया है पाली ग्रंथों में। ठीक है, अशोक, गौतम बुद्ध, चंद्रगुप्त मौर्य ये नहीं है। ठीक है साथियों, चलिए जी, अब अगले प्रश्न की चर्चा भी हम करते हैं। प्रश्न क्रमांक 94 बहुत अच्छा प्रश्न है मेरे साथियों, सारे प्रश्न बहुत अच्छे हैं। कुछ प्रश्न आपके कंसेप्ट से संबंधित है जहां पर मैं कंसेप्ट आपको बताता हूं। कुछ क्वेश्चन आपके टू द पॉइंट होते हैं तो वो भी मैं भी बता देता हूं कि वो टू द पॉइंट है या नहीं। ठीक है, तो कुल मिलाकर सारे प्रश्न आपके परीक्षा में आने जैसे हैं, इसलिए ध्यानपूर्वक आप हर एक क्वेश्चन पर फोकस रहिएगा। चलिए जी, प्रश्न क्रमांक 94, किस गुप्त राजा को लिच्छवी दोहित्र कहा जाता है? किस गुप्त राजा को लिच्छवी दोहित्र कहा जाता है? ठीक है, अब देखते हैं कि वह कौन सा गुप्त राजा है जिसे लिच्छवी दोहित्र कहा गया है। तो ऑप्शन ए है श्रीगुप्त, ऑप्शन बी है चंद्रगुप्त फर्स्ट, ऑप्शन सी है चंद्रगुप्त सेकंड और ऑप्शन डी है समुद्रगुप्त। तो मेरे साथियों जल्दी से कमेंट करके आप सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर मुझे बताइए कि किसे आपका लिच्छवी दोहित्र के नाम से जाना गया है। ठीक है मेरे साथियों, क्या ये श्रीगुप्त है, क्या ये चंद्रगुप्त फर्स्ट है, या ये चंद्रगुप्त सेकंड है, या ये समुद्रगुप्त है? तो मेरे साथियों याद रखिएगा ये समुद्रगुप्त है। समुद्रगुप्त को लिच्छवी दोहित्र कहा गया है क्योंकि चंद्रगुप्त के ये पुत्र थे। ठीक है, समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त प्रथम के पुत्र आपके समुद्रगुप्त थे और चंद्रगुप्त की पत्नी लिच्छवी राजकुमारी थी। ठीक है, लिच्छवी राजकुमारी थी, तो लिच्छवी राजकुमारी के पुत्र हुए आपके समुद्रगुप्त और इसी कारण से इसी समुद्रगुप्त को लिच्छवी दोहित्र कहा जाता था, यानी इसका मतलब होता है कि लिच्छवियों की पुत्री का पुत्र। लिच्छवी दोहित्र का मतलब क्या होता है कि लिच्छवियों की पुत्री का पुत्र। तो लिच्छवी राजकुमारी आपके समुद्रगुप्त की माता थी, तो इस अनुसार से समुद्रगुप्त लिच्छवी राजकुमारियों के या लिच्छवी पुत्रों पुत्रियों के पुत्र हुए हैं, तो इसी आधार पर इन्हें लिच्छवी दोहित्र के नाम से जाना जाता है। तो प्रश्न क्रमांक 98 का राइट आंसर होगा डी वाला, समुद्रगुप्त। अब अगले प्रश्न की चर्चा हम करते हैं, प्रश्न क्रमांक 95। प्रश्न क्रमांक 95 की बात करें तो मौर्य काल के दौरान राज्य के राजस्व की वसूली कौन सा अधिकारी करता था? यानी जब मौर्य काल था, ठीक है, तब मौर्य काल के दौरान राज्य का जो राजस्व है, यानी जो कर है, जो टैक्स है, उसकी वसूली करने के लिए एक अधिकारी को नियुक्त किया गया था। तो उस अधिकारियों को क्या कहा जाता था, उसके पद को क्या कहा जाता था? ठीक है, तो ऑप्शन ए है सन्निधात्री, ऑप्शन बी है प्रदेष्ट, ऑप्शन सी है संहर्ता और ऑप्शन डी है सेनापति। तो बताइएगा साथियों कि मौर्य काल के दौरान जब राजस्व की वसूली की जाती है तो उस अधिकारी के पद को क्या कहा जाता है? क्या उसे सन्निधात्री कहा जाता है, या उसे प्रदेष्ट कहा जाता है, या उसे संहर्ता कहा जाता है, या उसे कहा जाता है सेनापति? क्या कहा जाता है? आप जरूर कमेंट करके बताइए साथियों। तो मेरे साथियों, मैं आपको ये बता दूं कि मौर्य काल में जो आपका कर वसूली का जो प्रमुख स्रोत था वह कृषि था, ठीक है। यानी मौर्य काल के दौरान सबसे ज्यादा जो रेवेन्यू इकट्ठा होता था वो एग्रीकल्चर फील्ड से होता था। एग्रीकल्चर सेक्टर से आपके सबसे ज्यादा रेवेन्यू इकट्ठा किया जाता था मौर्य काल में। और जब मौर्य काल में आपके राजस्व को इकट्ठा करते थे, रेवेन्यू को इकट्ठा करते थे, तो उसके जो अधिकारी हैं उस अधिकारी को सन्निधात्री नहीं कहते थे। सेनापति तो बिल्कुल नहीं हो सकता, प्रदेष्ट जो है प्रदेष्ट भी नहीं है, संहर्ता बिल्कुल सही है साथियों, यानी संहर्ता कहा जाता था, संहर्ता अधिकारी होता था जिसे राजस्व वसूल करने का अधिकार प्राप्त था। तो प्रश्न क्रमांक 95 का राइट आंसर सी वाला होगा, संहर्ता। चले मित्रों, अब अगले प्रश्न की चर्चा करते हैं, प्रश्न क्रमांक 96। प्रश्न क्रमांक 96 क्या कहता है, ध्यानपूर्वक देखिएगा।
गुप्त काल के दौरान स्वर्ण सिक्कों की कमी और गुप्त काल के बाद सिक्कों की कमी का क्या कारण था? ठीक है, गुप्त काल के दौरान स्वर्ण सिक्कों की कमी आ गई थी और उनके बाद सिक्कों में और कमी आई, उसके पीछे का कारण क्या था? तो ऑप्शन ए माल सस्ता हो गया था, ऑप्शन बी स्वर्ण खनन रोक दिया गया, ऑप्शन सी मंदी की अव्यवस्था हो गई और ऑप्शन डी आपके व्यापार में गिरावट आई। तो मेरे साथियों आपको बता दूं इसका टू द पॉइंट आंसर है कि व्यापार में गिरावट आई थी, इसकी वजह से आपके स्वर्ण सिक्कों में कमी आई थी। तो प्रश्न क्रमांक 96 का राइट आंसर डी वाला है, व्यापार में गिरावट। अब अगले प्रश्न पर चलते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक 97। प्रश्न क्रमांक 97 क्या कहता है कि निम्नलिखित में अष्टमह स्थान, अष्टमह स्थान कौन सा नहीं है? निम्नलिखित में अष्टमह स्थान कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन है लुम्बिनी, राजगीर, कुशीनगर या तक्षशिला। अब प्रश्न यह है साथियों कि अष्टमह स्थान क्या होता है, किसे कहते हैं अष्टमह स्थान? अष्टमह स्थान का मतलब होता है कि गौतम बुद्ध से जुड़े हुए आठ स्थल, गौतम बुद्ध से जुड़े हुए आठ स्थलों को आपका क्या कहा जाता है? अष्टमह स्थान के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो अष्टमह स्थान कौन कौन से, जरा मैं आप लोगों को बता देता हूं, यानी वह आठ स्थल कौन कौन से हैं जो आपके भगवान बुद्ध से संबंध रखते हैं। तो पहला है साथियों लुम्बिनी, दूसरा है गया, तीसरा है सारनाथ, चौथा है कुशीनगर, पांचवा है श्रावस्ती, छठा है संकास्य, सातवां है राजगृह और आठवां है वैशाली। यानी कौन कौन से? लुम्बिनी, गया, सारनाथ, कुशीनगर, श्रावस्ती, समास्य, राजगृह और वैशाली। ये आठ आपके गौतम बुद्ध से जुड़े हुए स्थल थे जिन्हें अपन कहते हैं अष्टमहा स्थान। अब इनमें से कौन नहीं था? तो देखो साथियों, नाम मैंने लिया अभी तो लुम्बिनी का भी लिया, राजगृह का भी लिया, कुशीनगर का लिया, किंतु तक्षशिला का नहीं लिया। और प्रश्न हमसे ही पूछा जा रहा है कि कौन सा नहीं है। तो प्रश्न क्रमांक 97 का राइट आंसर डी वाला होगा, तक्षशिला। ठीक है साथियों, चले मित्रों अब अगले प्रश्न पर चलेंगे, प्रश्न क्रमांक 98। बहुत अच्छा प्रश्न है साथियों, प्रश्न क्रमांक 98।
तृतीय बौद्ध संगीति, बौद्ध संगीतियों के बारे में मैं पहले ही चर्चा कर चुका हूं इस Mega Series के तहत साथियों। आप सबको पता है कि बौद्ध संगीतियां क्या हैं, एक बार नहीं दो से तीन बार मैं चर्चा कर चुका हूं, ठीक है। तो तृतीय बौद्ध संगीति किसके काल में हुई थी? तो ऑप्शन ए है अशोक, ऑप्शन बी है कालाशोक, ऑप्शन सी है कनिष्क और ऑप्शन डी है अजातशत्रु। तो आप सबको ज्ञात है मेरे साथियों कि तृतीय बौद्ध संगीति जो थी यह अशोक के शासनकाल में की गई थी। किसके शासनकाल में? अशोक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीति की गई थी। और तृतीय बौद्ध संगीति के अध्यक्ष आपके मोगलीपुत्रम तिस्स थे। मोगलीपुत्रम तिस्स आपके तृतीय बौद्ध संगीति के अध्यक्ष हुआ करते थे। चले साथियों, अब अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न क्रमांक 99। बहुत अच्छा प्रश्न है, टू द पॉइंट क्वेश्चन है साथियों कि गौतम बुद्ध को किस उम्र पर ज्ञान प्राप्त हुआ, यानी किस उम्र यानी किस एज पर भगवान गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो एज लिखी हुई है 30 वर्ष, 35 वर्ष, 42 वर्ष और 38 वर्ष। किस एज में जाकर <clears throat> गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो मेरे साथियों, बोध गया में वट वृक्ष के नीचे आपके गौतम बुद्ध को 35 वर्ष की उम्र में ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी। तो प्रश्न क्रमांक 99 का राइट आंसर होगा बी वाला। चलिए साथियों, अब हम प्रश्न क्रमांक 100 पर चलते हैं और यह प्रश्न क्रमांक 100 आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। चलिए जरा देखते हैं प्रश्न क्रमांक 100 क्या है। प्रश्न क्रमांक 100 ये कह रहा है कि गौतम बुद्ध का एकमात्र पुत्र का नाम क्या था? गौतम बुद्ध का एकमात्र पुत्र था, एक ही पुत्र था, एकलौता पुत्र था, उसका नाम क्या था? हमें सबको पता है, बहुत कॉमन नाम है उनका और बहुत कॉमनली क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में। ऑप्शन ए है Rahul, option B Rohit, option C Channa या डी इनमें से कोई नहीं। तो मेरे साथियों याद रखिएगा, गौतम बुद्ध के एक पुत्र का नाम राहुल था। तो प्रश्न क्रमांक 100 का राइट आंसर हो गया ए वाला। ठीक है साथियों, चले जी। तो इस प्रकार से साथियों आप सभी लोगों ने 20 क्वेश्चनों को भी पढ़ के इस Mega Series को पहुंचा दिया है 100 क्वेश्चन तक। ठीक है, तो मेरे साथियों इस 20 क्वेश्चनों को पढ़ने के बाद हमारी ये पांचवी क्लास भी समाप्त हो जाती है। तो मेरे साथियों आपको मेरे प्रयास अच्छा लगा हो तो क्लास को जरूर लाइक कीजिएगा, क्लास को जरूर शेयर कीजिएगा। याद रहे साथियों, हमें मुलाकात करनी है 11 बजे Current Affairs की क्लास में, तो सभी लोग उपस्थित होंगे। तो मेरे साथियों अभी के लिए इतना ही। जिन साथियों ने अभी तक shiksha ocean को सब्सक्राइब नहीं किया है वे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। तो मेरे साथियों अभी के लिए इतना ही। अब मुलाकात करेंगे 11 बजे Live Class में Current Affairs की। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।